नमस्कार मेरे दोस्तों और मेरी दोस्तियों, मेरे दुश्मनों और मेरी दुश्मनियों, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से हमारे एक नए वीडियो में। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अपोनेंट के सीसी ट्रूप को आप लोग किस तरीके से एक लेजेंडरी प्लेयर के जैसा किल कर सकते हैं। और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप लोग भी बिल्कुल ऐसा बोलोगे।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
वैसे तो ये वीडियो बहुत ही छोटी सी रहेगी, लेकिन आप लोग अगर इस वीडियो को पूरा अच्छे से देख लोगे तो आप लोगों को CC Troops को किल करने में जो इस टाइम CWL में प्रॉब्लम हो रही है वो चीज़ नहीं होगी। क्योंकि अगर आप लोग अपोनेंट के CC Troops को किल नहीं कर पाते हैं तो आपका वन स्टार फेल जाएगा, या फिर अगर अच्छा खासा नसीब रहा तो हो सकता है कि टू स्टार चला जाए, लेकिन टाइम फेल जरूर जाएगा। और ये सब जो आप लोग वन स्टार देख रहे हो उसका मेन रीज़न यही है कि ये लोग जो अपोनेंट वाले हैं वो लोग CC Troops को अच्छे से किल नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि हम लोगों के CC Troops में भरा हुआ था सुपर मिनियन और हेड हंटर। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अपने सुपर मिनियन और हेड हंटर को मारने का सबसे सिंपल सा स्टाइल। वैसे अगर आप लोग इस बेस को देखिए तो बेस बहुत ही ज़्यादा रश्ड है और जो बंदा यहाँ पर आर्मी लेकर के आया है वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। और ये भाई साहब का हीरोज़ का लेवल भी अच्छा खासा था। अब देखिए, अगर आप लोग CWL में अटैक कर रहे हैं तो सबसे पहले आपके क्लैन में से जो भी बंदा अटैक कर रहा है आप लोग देख लीजिए कि अपोनेंट के क्लैन कासल में कौन सा ट्रूप्स रखा गया है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सुपर मिनियन को मारने का तरीका, क्योंकि सुपर मिनियन से सभी लोग परेशान हो जाते हैं और बहुत से लोग सुपर मिनियन को मारते मारते ज़िंदगी की तहस नहस हो जाती है। सबसे पहले देख लीजिए, अगर कभी भी अपोनेंट के सीसी में से सुपर मिनियन निकल रहा है तो आप लोग सबसे पहले सुपर मिनियन के ऊपर फ्रीज स्पेल को डिप्लॉय करिए। फ्रीज स्पेल को डिप्लॉय करने के बाद तुरंत पॉइजन स्पेल। अब जैसे कि आप लोग देख सकते हो जो सुपर मिनियन है वो फ्रीज हो चुका है और फ्रीज होने के साथ उसका जो हेल्थ है वो बहुत ही फास्ट तरीके से ख़त्म हो रहा है और ये अब एक भी डैमेज दे नहीं पाएगा किसी भी ट्रूप को और यहीं पर इसका काम 25 हो जाएगा। अब ये जो फ्रिज करने का सिस्टम मैं बता रहा हूँ ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जो लो टाउन हॉल पर है, जैसे टाउन हॉल नाइन या फिर टाउन हॉल टेन या फिर टाउन हॉल इलेवन के लोगों के लिए। टाउन हॉल ट्वेल्व और टाउन हॉल थर्टीन के जो बंदे हैं वो लोग तो एक बार मार भी सकते हैं, उनके हीरोज़ का लेवल अच्छा है तो, लेकिन जो लो टाउन हॉल पर हैं वो लोग सबसे पहले फ्रीज और फिर उसके बाद पॉइजन जरूर यूज़ करिए। बिल्कुल इसी तरीके से आप लोग सुपर मिनियन और हेड हंटर जब रहे उसको भी मार सकते हैं। अब इसके बाद बात करते हैं कि अगर अपोनेंट के CC Troops में से विच और फिर उसके साथ हेड हंटर निकल जाता है तो उसको कैसे मारेंगे। अब जो लोग लो टाउन हॉल पर क्वीन वॉक करते हैं उनके लिए ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम करता है और फिर इसमें टाइम का पंगा बहुत ही ज़्यादा चला जाता है।
तो सबसे पहले आप लोग क्वीन को जहां तक लेकर के जाना है वहां तक लेकर के जाइए और CC Troops को एक बार देखिए कहां पर यूज़ करने के बाद वो निकल जा रहा है। जैसे कि यहाँ पर जो अपोनेंट का सीसी ट्रूप है वो निकल जाएगा। अब इसके बाद जैसे ही विच के छोटे-छोटे पिल्ले क्वीन के पास आने लगे तो वहाँ पर क्वीन के थोड़ा सा आगे आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ पॉइजन स्पेल को डालना है। सिर्फ पॉइजन स्पेल के ही साथ आप लोग अपोनेंट के CC ट्रूप का काम 25 कर सकते हैं। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि अगर सिर्फ और सिर्फ हेड हंटर CC Troops में भरा रहे तो उसको कैसे मारेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग आए हैं चैनल पर पहली बार तो कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब। अब जो मैं आप लोगों को चीज़ बताने वाला हूं आइटम, वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये चीज़ धीरे-धीरे इस टाइम ट्रेंडिंग पर आती हुई चली जा रही है। अगर अपोनेंट के सीसी में सिर्फ और सिर्फ हेड हंटर भरा हुआ है तो उसको मारना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हेड हंटर जिंदा रह जाता है तो वो पूरी आर्मी पूरे हीरोज़ को ख़त्म करेगा। तो देखिए अगर अपोनेंट के सीसी ट्रूप में दो या तीन से ज़्यादा अगर हेड हंटर है तो उसको मारने का दो स्टाइल है। सबसे पहला तो यह है कि आप लोग पॉइजन स्पेल को पहले डिप्लॉय कर दीजिए उसके क्वीन के थोड़ा सा आगे, फिर उसके बाद तुरंत वहां पर फ्रीज स्पेल और फिर एक रेज स्पेल क्वीन के पास, नहीं तो वो क्वीन नहीं मार पाएगी उसको। अब इसके बाद जो दूसरा स्टाइल है वो आप लोगों ने कल मिस्टर मिसेज मुस्तफ़ा और क्वीन वॉकर्स के बीच जो मैच हुआ वो आप लोगों ने देखा होगा। तो उसमें सबसे पहले फ्रीज स्पेल को डिप्लॉय किया गया था, उसके बाद पॉइजन स्पेल को। लेकिन ये चीज़ काम तब करेगी जब सिर्फ और सिर्फ एक हेड हंटर रहेगा। अगर दो या तीन हेड हंटर हैं तो आप लोग वहां पर अगर सिर्फ फ्रिज को यूज़ करना चाहेंगे तो आपकी जो क्वीन रहेगी वो चली जाएगी। तो कुल मिला जुला कर फाइनल रिजल्ट हम लोगों का ये निकलता है कि अगर हेड हंटर निकल रहा है तो वहाँ पर आप लोग एक फ्रीज स्पेल जरूर यूज़ करिए, फिर उसके बाद पॉइजन स्पेल। और अगर मान लीजिए लावा हाउंड जो रहता है वो निकलता है तो उसके फूटने के बाद पॉइजन स्पेल को डालिए। और जो ये सुपर इन्फर्नो बेबी ड्रैगन है वो निकलता है तो वहाँ पर भी फ्रीज स्पेल डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जिस तरीके से हम लोगों का फर्स्ट वॉर गया जिसमें वन स्टार बहुत ज़्यादा आए अपोनेंट के, बिल्कुल उसी तरीके से सेकंड वॉर भी जा रहा है यहाँ पर। और ये अपोनेंट वाले CC Troops को ही अच्छे से किल नहीं कर पा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हम लोगों का बहुत ही नीचे वाले क्लैन के साथ हुआ है, ये सेकेंड नंबर के साथ हो रहा है वॉर। और इसमें ये लोग वन स्टार वन स्टार, किसी का तो वन स्टार भी नहीं आ पा रहा है। तो ये स्थिति चल रही है इस टाइम सी डब्ल्यू एल में। तो बस आज के लिए इतना ही, चलिए चलता हूँ, बाय बाय। मिलते हैं हम सभी लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोग खेलते रहिए clash of clan, फोड़ते रहिए सभी का बेस और CC Troops को मार करके सी डब्ल्यू एल में सभी बेस को फोड़िए। Bye bye.